नमस्कार दोस्तों, Kotda Times में आप सभी का स्वागत है। आप वीडियो के अंदर देख सकते हैं मैं किस जगह पर खड़ा हूं और कुछ देर पहले आपको बहुत सारी अपडेट यहां से मिल रही होगी और मैंने कुछ जनप्रतिनिधियों से बात की थी और लोग यहां पर धरने के लिए क्यों आए हैं वो भी आपने जाना होगा हमारे चैनल के ज़रिए। तो अब मैं यहाँ पर कुछ महिलाएं हैं उनसे बातचीत करूँगा। हमारी बातचीत हालांकि आदिवासी भाषा में होगी लेकिन इसका जो अनुवाद है वो मैं आपको हिंदी में करके बता दूंगा। यहाँ पर एक बहुत ही ज़्यादा उम्र वाली महिला है, उनसे बात करेंगे और हमारी बात जो है वो आदिवासी भाषा में होगी। હું નામ હે તમારા?
केलीबाई।
કેળીબાઈ કો ને તમાર ગોમ?
सुरा।
હું હાથ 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 રહેવા દો। કેવું ગોમ હે?
સુરુ।
સુરા।
हाँ।
સુરા। તે તમાર ઉમેર કેટલી હોય?
वही में तो मन हूँ है।
નહીં ઠાકો પેણેલા નહીં તમાર?
ना।
તે આજ એની ચોકી ઉપર હું લેવા આવેલા હો?
चौकी पर?
हाँ।
चौकी पर तो हमारा रोड नहीं, ए, हमारे उजाला नहीं, लाइट।
हम्म। हम्म।
हाँ, न हमारे पानी।
हमारी लाइट चाहिए।
जी, बहुत बहुत धन्यवाद।
हमारी लाइट नहीं आई तो ये हमारे आदिवासी कहाँ जाएंगे? अब लोग ये जंगलों में बैठे हुए हैं। आज हम कानून से लड़ रहे हैं, सरकार तो भी नहीं सुनवाई कर रही है।
तो ये थे गीता देवी जी, आमली गांव से है, महाद पंचायत के निवासी है। एक और महिला है, હું નામ હે તમાર?
सुमित्रा।
સુમિત્રા। તમે કયા ગામના હો?
દેહાનો।
કયા ગામના?
દિયાનો।
દિયાના। તે તમાર ગામમાં હું સમસ્યા હતી તમે ધરના ઉપર આવેલા હો?
ગામમાં કશું નહીં, જે અમારા જંગલ જમીન કાઢી હે એ નહીં કોઈ નહીં તો કોઈ ફાઇલ આલે તું કોઈને પોટલા બતી બતીને ફેંકી દે. ફાઇલ આલવા આવીએ એ તને કે ફાઇલ નહીં હું મતલબ હે, આ ફાઇલ કોઈ લેતું નહીં. ફાઇલ હજી ઘેર પડેલી હે, ફાઇલ જે આલી કે ગઈ કે કોઈ પટ્ટા નહીં, કોઈ લાઇટ નહીં, કોઈ બી સુવિધા નહીં, રોડે નહીં, લાઇટે નહીં.
તે આ દિક્કત તમે કેદીઓની આવી રહી હે?
ડાઈ થઈ ગઈ આ જિંદગીની અમે આ હેડી હેડીને સૈયા જાણી જાણીને ડાઈ થઈ ગઈ તોય પણ અમારે કોઈ પાર આવો નહીં. આ સરકાર કોઈ અમારું દયા કરીને જોતું હે નહીં.
તે આ સરકાર ઓ હારી તમાર સુવિધા તમે કેમ આલતી નહીં?
હાલતો નહીં. સરપંચ ને પેલા જીતો હે તો એના નરપીએ તો એ બાપરો થાકે, બીજા વરે ઊભો કરીએ તે એ થાકે. પણ હી કર હું તો અગળ પરી ગયો હું ને મન તો કોઈ સમજાવા નહીં, ઓણા ઓણા નળામાં થાકી ગયો.
તે થેમાઈ કે તે થેમાઈ કેમ લાગે આ જે હારી સમસ્યા એવા થેમારસ ગામમાં હે કે બીજા ગામમાં તે હોય?
હાર રસ ગામમાં અમે આ દુખી સહીએ.
અચ્છા, તે અબાર થેમાઈ અબાર થમન સર
વોટિંગ વોટિંગ તો બિલકુલ બંધ કરવાની, અમારે કોઈ નાલવી નહીં વોટિંગ.
તે અબાર થમન
સરપંચ ખીજી ખીજીને થાકી જાય પણ સરપંચ થાકે.
અબાર થમન સરકારના અધિકારી હોપલી રહ્યા હે એના તમારે શું કહેવું હે?
અધિકારીઓને તો હું કેમ હે અમારા બધું સહી હે, અમારે લાઇટ જંગલ જમીન આ પટ્ટા નહીં મળતા, પેસાણીઓ બિલકુલ રોડ ના ના પારે હે આ જંગલાત વાળો વોટ અને કશું જ નહીં આલવું અમારે બસ.
तो दोस्तों ये थे सुमित्रा बहन ढिया गांव से, जिन्होंने अपनी समस्या बताई कि मूलभूत जो सुविधाएं खास सड़क और जिस तरीके से बिजली की आवश्यकता होती है, रास्ते की आवश्यकता होती है, उन्हें झोली करके गुजरात के जगह पर इलाज के लिए लेके जाना पड़ता है अपने लोगों को, बच्चों को। और साथ ही साथ में इन्होंने बोला कि ये जो सुविधाएं हैं उनको अभी से नहीं, लेकिन जब से वो यहाँ रहते हैं तब से ये दिक्कत आ रही है। तो जो भी अधिकारी जनप्रतिनिधि सुन रहे हैं उनकी समस्या का समाधान करने की कोशिश करें, ताकि यहाँ पर जो लोग धरने पे बैठे हैं वो लोग अपने घर पे जाके अपना जो भी घर है वो देख सके। यहाँ पर मैं चाहूँगा कि किसी जनप्रतिनिधि से बातचीत करता हूँ। रमेश जी है जो कि सूरा से है, मैं जानता हूँ थोड़ा बहुत। तो रमेश जी, जैसा कि कुछ सालों पहले मैं खुद भी सूरा मनासी पहुंचा था स्कूल में भी, और मैंने देखा था कि सड़क तब भी नहीं बनी हुई थी। तो आखिर सरकार इसकी मांग पूरी नहीं कर रही है कि क्या कारण है जिस वजह से सड़कें नहीं बन रही है?
इसमें देखिए सर अपने जो हमने 25 सितंबर 2017 को धरना दिया था, जो उपखंड कार्यालय उपखंड कार्यालय कोटड़ा।
थोड़ा थोड़ा इधर आ जाइए।
तो लग तो उस समय मतलब जो अपने खोखरा से बेड़ादर जो 2007 में सेक्शन हुई है, उस समय से जो फॉरेस्ट डिपार्टमेंट अटकाई हुई है।
जी।
तो उस समय क्या है कि हमने वहाँ कोटड़ा धरना प्रदर्शन किया था, तो उन्होंने आश्वासन दिया था और के एनओसी का प्रोसेस हो रहा है और आपके मतलब 10-15 दिन में रोड बन जाएगी वो।
हम्म।
लेकिन दो किलोमीटर जो जहाँ फॉरेस्ट जो था वापस वहाँ एनओसी आई नहीं और वहाँ से वापस रोड बंद कर दी। और आगे जैसे कि डिया से बेड़ादर तक आज 2007 से ऐसे कैसे जो कंकड़ थे वो उखड़ गए हैं और आजकल खड्डे पड़ गए हैं वापस ज़्यादा।
हम्म।
और दो रोड और सेक्शन हुई है जो खारावानी से मणासी और खारावानी से सूरा, तो वो भी फॉरेस्ट डिपार्टमेंट जो रोड अटका रहा है इसमें मेन अभी वर्तमान में ये सबसे बड़ी समस्या है।
हम्म। हम्म।
और बिजली
तो जैसा जैसा आपने बोला कि वन विभाग इसमें नहीं बनने दे रहा है, तो जब आप वन विभाग को पूछते हैं इसके बारे में तो वो क्या कहते हैं?
हर समय आश्वासन देते हैं कि ये एनओसी का प्रोसेस है, तो आगे से हमारे अधिकारी वो एनओसी देंगे तो यूँ। तो हमने कई बार इनको बोला है और धरने भी दिए हैं कई बार, लेकिन हर बार आश्वासन मिल रहा है बस।
हम्म।
सरकार इसकी सुनवाई कर ही नहीं रही है बस।
जी। और जैसा कि आ, मैंने कुछ यहाँ जो जनप्रतिनिधि थे उनसे सुना था कि उदयपुर जाकर भी इसके लिए आप ज्ञापन दे के आए, तो वहाँ पर क्या कहा गया था?
वहाँ यही कहा गया है कि ए, ए, अपने जो भी फॉरेस्ट के ए, जो एरिया है ये उनका मतलब इतना हक नहीं है। कुछ नियम ऐसे भी हैं जो कुछ नियम ऐसे भी हैं जहाँ रोड बन सकती है, उनके ही अधिकार सारे नहीं हैं जो फॉरेस्ट डिपार्टमेंट के जो मतलब अधिकार सबके लिए बने हुए हैं।
उधर देख। हम्म।
तो उन्होंने यही बोला कि रोड रोड भी बनेगी, सब कुछ बनेगा और उनका इतना अधिकार नहीं बनता है।
जी। और अभी आपको सरकार के वो जनप्रतिनिधि भी सुन रहे होंगे जिन्हें आपने ये ज्ञापन दिए होंगे और वो अधिकारी भी जिनका इसमें सबसे ज़्यादा रोल है और वो आपकी सड़कें बनवाने में योगदान दे सकते हैं, तो उन अधिकारी को क्या कहना चाहते हैं?
बस मैं इनको यही कहना चाहता हूँ कि इन जो समस्या है उनका जल्द से जल्द निराकरण होवे और हमारे साथ बढ़े रहे और आगे इस कोशिश करते रहे। मेरा ये उनसे यही कहना है।
तो दोस्तों जैसा कि मैंने बताया कि वन विभाग जो आप पढ़ सकते हैं, कार्यालय वनपाल नाका वन्यजीव महाद वन्यजीव रेंज मामेर, यहाँ पर मैं उपस्थित हूँ और बहुत सारे लोग, मैं चाहूँगा कि कैमरामैन लोगों की ओर भी दिखाए। ये सारे लोग यहाँ पर करीबन दो बजे के बाद से आकर बैठे हैं। अभी फ़िलहाल चार, साढ़े चार बजे, ढाई घंटे से तीन घंटे होने वाले हैं, लेकिन अभी तक इनकी जो समस्याएं हैं कि सड़क नहीं बन रही है, तो वो कब तक हल होगी और जब हल होगी तब ये लोग निकलेंगे, ऐसा इनका कहना है। तो मैं चाहूँगा कि जो भी अधिकारी सुन रहे हैं, अगर आप यहाँ नहीं आ सकते हैं तो किसी भी तरीके से इनकी समस्या हल करने का जो भी प्रक्रिया है वो करने की कोशिश करें, ताकि ये यहाँ के जो लोग हैं वो अपने घर जा सके और अपना जो जीवन यापन है वो कर सके। फिर मिलेंगे नए अपडेट के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।